दोस्तों नमस्कार, Study Portal में आप सबका स्वागत है। आज दोस्तों हिस्ट्री का चैप्टर नंबर दो है, अध्याय नंबर दो है। आप लोगों को हम हिस्ट्री पूरा कंप्लीट करवा रहे हैं, जिसमें ancient, मिडवल, मॉडर्न पूरे का पूरा इतिहास है और हैंड रिटन नोट्स के हिसाब से हम आपको करवा रहे हैं, ताकि hand written notes with NCERT हम आपको पूरा इतिहास करवाएँ। तो आइए आज के लेक्चर में हम शुरू करते हैं। अगर आपको पूरे के पूरे हिस्ट्री की ancient, मॉडर्न, मिडवल पूरी हिस्ट्री की अगर पीडीएफ चाहिए तो ये हैंड रिटन पीडीएफ आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन से भी डाउनलोड कर सकते हैं, इस नंबर पर व्हाट्सएप पे करके भी आप लोग बाई कर सकते हैं। और ऑल ओवर इंडिया में हम स्टडी मटेरियल भेजते हैं सभी टीचिंग एग्जाम्स के लिए, चाहे वो C TET, D S S B, K V S, N V S, U G C NET, सबके एग्जाम के लिए, या फिर यूपीएससी या सिविल सर्विस, उसको भी आप इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप पर बात करके ऑर्डर कर सकते हैं। शुरू करते हैं। चैप्टर आपका है हड़प्पा सभ्यता, जिसको इंग्लिश में Indus_valley Civilization कहते हैं। सबसे पहले Indus_valley Civilization के भौगोलिक विस्तार के बारे में जानते हैं। इस संस्कृति का उदय ताम्र पाषाणिक पृष्ठभूमि में भारतीय उपमहाद्वीप के पश्चिमोत्तर भाग में हुआ। याद रखना, डायरेक्शन बताई गई है। यह जो है वो ताम्र पाषाणिक पृष्ठभूमि में भारतीय उपमहाद्वीप के पश्चिम उत्तर भाग में हुआ। हड़प्पा सभ्यता कांस्य युगीन एवं संस्कृति ताम्र पाषाण यानी प्राक हड़प्पन है। भारतीय पुरातत्व विभाग के महानिदेशक जॉन मार्शल, नाम याद रखना, के निर्देशन में राय बहादुर दयाराम साहनी ने 1921 ईस्वी में हड़प्पा की एवं राखलदास बनर्जी ने 1922 में Mohanjodaro की खुदाई करवाई थी। ये दोनों याद रखना। भारतीय पुरातत्व विभाग के महानिदेशक थे जॉन मार्शल, उनके निर्देशक में हुआ था सब कुछ। राय बहादुर दयाराम साहनी ने 1921 में हड़प्पा और राखलदास बनर्जी ने 1922 में Mohanjodaro की खुदाई करवाई थी। ये आप इसकी खोज कह सकते हैं। परिपक्व हड़प्पा संस्कृति का केंद्र पंजाब और सिंध तथा बलूचिस्तान के भाग ही नहीं बल्कि गुजरात, राजस्थान, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के सीमांत भाग भी सम्मिलित थे। हड़प्पा संस्कृति का विस्तार इसके केंद्र पंजाब व सिंध से ही दक्षिण और पूर्व की ओर हुआ था। इसका विस्तार उत्तर में जम्मू से लेकर दक्षिण में नर्मदा के मुहाने तक और पश्चिम में बलूचा, बलूचिस्तान से लेकर के मकरान तट से लेकर पूर्व में मेरठ तक फैला हुआ था। हड़प्पा के चार भौगोलिक स्थल, अगर भौगोलिक स्थलों की बात करेंगे तो कौन से चार भौगोलिक स्थल हैं? एक नाम आता है मांडा का। यह स्थल अखनूर जिले में चिनाब नदी के दक्षिण तट पर है। यह विकसित हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक उत्तरी स्थल माना जाता है। इसका उत्खनन 1982 ईस्वी में जगपति जोशी व मधुबाला ने करवाया था।
मांडा में तीन सांस्कृतिक सत्र, प्राक का सैंधव, विकसित सैंधव एवं उत्तर सैंधव जो है वो है। मांडा तो ये है। फिर नाम आता है दूसरे नंबर पर आलमगीर का। यह स्थल मेरठ जिले में हिंडन नदी, जो यमुना की सहायक नदी है, उसके तट पर मौजूद है। इस स्थल की खोज 1928 ईस्वी में हुई थी। भारत सेवक समाज संस्था द्वारा इसकी खोज की गई थी। इसका उत्खनन कार्य यज्ञदत्त शर्मा, जिसको आप लोग वाईडी शर्मा भी कहते हैं, उनके द्वारा किया गया था। यह सिंधु सभ्यता का सर्वाधिक पूर्वी पूर्वी स्थल आपका ये रहेगा। फिर बात आती है दैमाबाद की। यह स्थल महाराष्ट्र के अहमदनगर जिले में परवरदा नदी के किनारे है। परवदा नदी के किनारे बाएं पर, बाएं हिस्से पर मौजूद है। दैमाबाद सैंधव सभ्यता का सबसे कौन सा स्थल है? दक्षिणी साउथर्न है। उसके बाद है सुतका गेंडोर। यह दास्क नदी के किनारे स्थित हड़प्पा सभ्यता का सबसे पश्चिमी स्थल है। इसकी खोज 1927 में हुई और सर मार्क ओरेल स्टाइन ने की थी। हड़प्पा संस्कृति का संपूर्ण क्षेत्र त्रिभुज आकार है। क्वेश्चन पूछते हैं कि हड़प्पा संस्कृति का संपूर्ण क्षेत्र किस आकार में है? आंसर आ जाएगा त्रिभुजाकार है। तथा इसका जो क्षेत्रफल है वो आपका one two nine nine six zero zero वर्ग किलोमीटर ये एरिया है। फिर बात आती है केवल सात सैंधव स्थलों को नगर टाउन की संज्ञा दी गई थी। सात जो हैं वो सैंधव स्थल थे जिनको नगर कहा गया। नंबर एक हड़प्पा, नंबर दो Mohanjodaro, नंबर तीन चन्हूदड़ो, नंबर चार lothal, नंबर पांच कालीबंगा, नंबर छह banawali और नंबर सात है धोलावीरा। हड़प्पा, Mohanjodaro, चन्हूदड़ो, lothal, कालीबंगा, banawali और धोलावीरा, ये सात नगर वो हैं जिनको नगर की संज्ञा इस समय दी गई। पंजाब में हड़प्पा और सिंध में Mohanjodaro, अर्थात मृतकों का टीला जिसको कहा जाता है, दोनों पाकिस्तान में पड़ते हैं। दोनों एक दूसरे से चार सौ तिरासी किलोमीटर दूर हैं तथा सिंधु नदी द्वारा जुड़े हुए हैं दोनों। Mohanjodaro का सबसे महत्वपूर्ण सार्वजनिक स्थल विशाल स्नानाघर माना जाता है। ये 11.88 मीटर लंबा तथा 60.0 मीटर 01 मीटर चौड़ा और 2.43 मीटर गहरा है। इसमें उतरने के लिए उत्तर तथा दक्षिण की ओर सीढ़ियां बनी हुई हैं। स्नाना घर का फर्श पक्की ईंटों का बना है। स्नाना घर का उपयोग सार्वजनिक रूप से धर्मानुष्ठान संबंधी स्नान के लिए होता था। यह जल पूजा का एकमात्र साक्ष्य है। ये पूछा जाता है कि जल पूजा का एकमात्र साक्ष्य है, तो आपका आंसर ये रहेगा। हड़प्पा के दुर्ग में छह अनाना घर, छह अनाना घर हैं, मिले हैं, जो ईंटों के बने हैं, चबूतरों पर दो पंक्तियों में खड़े हैं। प्रत्येक अन्नागार, जिसको अन्नागार कहते हैं आप लोग, अनाज का भंडार कहेंगे आप इसको, पंद्रह सौ पंद्रह पॉइंट दो तीन मीटर लंबा और छह पॉइंट जीरो नौ मीटर चौड़ा है। lothal की सबसे प्रमुख विशेषता जहाजों की गोदी, जिसको आप लोग डॉकयार्ड कहते हैं, यह है। यह विश्व का प्राचीनतम गोदी बाड़ा माना जाता है। चन्हुदड़ो में मनका बनाने का कारखाना, चन्हुदड़ो में मनका बनाने का कारखाना जिसको बीड फैक्ट्री कहते हैं, तथा भट्टी की खोज की है, जहां से उच्च कोटि की कुछ बटखरें तथा मुहरें प्राप्त हुई हैं। कृषि की अगर बात करें एग्रीकल्चर की, वर्तमान में सिंधु प्रदेश में पहले की अपेक्षा बहुत कम वर्षा होती है, इसलिए यह प्रदेश अब उतना उपजाऊ, उतना फर्टिलाइज नहीं रहा है। सिंधु सभ्यता के लोग गेहूं, जौ, राई, मटर आदि अनाज पैदा करते थे। उन्हें नौ प्रकार की फसलों का ज्ञान हुआ करता। वे दो किस्म का गेहूं और जौ उगाते थे। इसके अतिरिक्त वे तिल की खेती करते थे और सरसों का अनाज भी उपजाया करते थे। सबसे पहले कपास पैदा करने का श्रेय सिंधु सभ्यता के लोगों को जाता है। क्योंकि कपास का उत्पादन सबसे पहले सिंधु क्षेत्र में हुआ, इसलिए यूनान के लोग इसे सिंडन, याद रखना, सिंडन कहने लगे। सिंधु में क्षेत्र में हुआ तो सिंडन कहा गया। चावल उत्पादन के साक्ष्य कहाँ से मिले? lothal से मिले और दूसरे मिले रंगपुर में, परंतु गन्ने का कोई साक्ष्य नहीं मिला। lothal एवं सौराष्ट्र से बाजरे की खेती एवं रोजदी गुजरात से रागी के विषय में साक्ष्य मिले हैं। सिंधुवासी हल के प्रयोग से परिचित थे। कालीबंगा के प्राक सिंधु काल के हल से जुते हुए खेत तथा उनमें सरसों की खेती के साक्ष्य मिले हैं। पशुपालन की अगर बात करेंगे तो हड़प्पाई लोग बैल, गाय, भैंस, बकरी, भेड़ और सुअर पालते थे। इन्हें कुबड़ वाला सांड विशेष प्रिय था। याद रखना, पूछते हैं कि कुबड़ वाला सांड किसके समय पाला जाता था, तो हड़प्पाई लोग जो है वो उनको ये प्रिय था। इसके अतिरिक्त ये गधे और ऊंट भी रखा करते थे। घोड़े के अस्तित्व का संकेत Mohanjodaro की ऊपरी सतह से तथा lothal में मिली एक संदिग्ध मृण्मूर्ति टेराकोटा से भी मिला है। शिल्प और तकनीकी ज्ञान, शिल्प और तकनीकी ज्ञान में बात करेंगे तो तांबा राजस्थान की खेतड़ी के तांबर खानों से मंगाया जाता था, जबकि जो टीन है वो अफगानिस्तान से मंगाया जाता था। हड़प्पा सभ्यता की बात हो रही है, ये लोग जो तांबा मंगाते थे वो राजस्थान की खेतड़ी के तांबर खानों से, और जो टीन मंगाते थे वो अफगानिस्तान से मंगाते थे। Mohanjodaro से बने हुए सूती कपड़े का एक टुकड़ा मिला है तथा अनेक वस्तुओं पर कपड़े की छाप देखने को मिलती है। उस काल में कताई के लिए तकलियों का प्रयोग जो है वो होता था। बात अगर हम व्यापार की करें तो Mohanjodaro से मिट्टी व कांसे की दो पहियों वाली खिलौना गाड़ी व चन्हुदड़ो से मिट्टी की चार पहियों वाली खिलौना गाड़ी मिली है। lothal से अल्वेस्टर पत्थर का एक बड़ा पहिया व banawali से सड़कों पर बैलगाड़ी के पहिए के निशान मिले हैं, जिससे हम ये कह सकते हैं कि उस समय गाड़ी का प्रयोग बहुत भारी मात्रा में होता था। मेसोपोटामिया के पुरालेखों में दो मध्यवर्ती व्यापार केंद्रों का उल्लेख मिलता है, दिलमुन और माकन। ये दोनों मेसोपोटामिया और मेलुहा के मध्य में मौजूद थे। दिलमुन की पहचान फारस की खाड़ी के बहरीन से की जा सकती है और सारगोन के सुमेरियन लेख में बहरीन यानी दिलमुन को उगते हुए सूरज का देश भी कहा जाता था। बात अगर राजनीतिक संगठन की करें तो हड़प्पा वासी वाणिज्य की ओर अधिक आकर्षित थे, इसलिए माना जाता है कि संभवतः हड़प्पा सभ्यता का शासन वणिक वर्ग के नियंत्रण में होता था। सामाजिक जीवन अगर इनका हम देखें तो सामाजिक जीवन कैसा था? समाज की इकाई परंपरागत तौर पर परिवार थी। मातृदेवी की पूजा तथा मुहरों पर अंकित चित्र से यह परिलक्षित होता है कि हड़प्पा समाज संभवतः मातृसत्तात्मक था। नगर नियोजन दुर्ग, मकानों के आकार व रूपरेखा तथा शवों के दफनाने के ढंग को देखकर ऐसा लगता है कि सैंधव व समाज अनेक वर्गों जैसे पुरोहित, व्यापारी, अधिकारी, शिल्पी व श्रमिकों में विभाजित था। क्योंकि जब समाज इतने सारे वर्गों में विभाजित होता है तो फिर उसकी कई सारी पहचान अलग होती हैं, चाहे वो दुर्ग, मकानों के आकार, रूपरेखा, शवों को दफनाने के ढंग, इससे उनके अंदर विभिन्नताएं देखने को मिलती हैं। सैंधव सभ्यता के लोग युद्ध प्रिय कम, शांति प्रिय अधिक थे। ये शाकाहारी व मांसाहारी दोनों प्रकार के लोग थे। यहाँ सूती एवं ऊनी दोनों प्रकार के वस्त्र पहने जाते थे तथा ये लोग आभूषणों का प्रयोग भी किया करते थे। मनोरंजन के लिए पासे का खेल, नृत्य, शिकार और पशुओं की लड़ाई आदि प्रमुख साधन थे। अगर सैंधव सभ्यता के समय की बात करें तो मनोरंजन के साधन क्या थे? पासे का खेल, नृत्य, शिकार, पशुओं की लड़ाई। आभूषणों का प्रयोग महिलाएं करती थी। सूती और ऊनी दोनों प्रकार के वस्त्र यहाँ पहने जाते थे। शाकाहारी और मांसाहारी दोनों प्रकार के लोग थे। युद्ध में कोई विश्वास नहीं रखता था, शांति प्रिय लोग माने जाते थे। धार्मिक जीवन की अगर बात करें तो धार्मिक प्रतीक चिन्ह है, एक तरफ प्रतीक चिन्ह दिए हैं, इस तरफ इनका महत्व दिया है। ताबीज भूत प्रेत से बचने के लिए प्रयोग करते थे। बैल शिव का वाहन माना गया। स्वास्तिक सूर्य उपासना का प्रतीक माना जाता है। योगी शिव योगीश्वर कहा गया। बकरा बलि हेतु, बलि के लिए। श्रृंग शिव का रूप। नाग पूजा हेतु। भैंसा देवा देवता की शत्रुओं पर विजय का प्रतीक माना गया। और युगल समाधान पति के साथ पत्नी का सती होना, ये भी यहाँ पर देखने को मिला। वृक्षों और पशुओं की पूजा की अगर बात करें तो सिंधु क्षेत्र की पूजा अर्थात ये लोग वृक्ष पूजा बहुत ज्यादा करते थे। एक मोहर सील पर पीपल की डालों के बीच विराजमान देवता का चित्र भी बहुत कुछ कहता है। हड़प्पा काल में पशु पूजा का प्रचलन था। अनेक मोहरों पर पशुओं की आकृतियां अंकित थी। इनमें सबसे महत्वपूर्ण यह है कि एक सींग वाला जानवर जिसको यूनिकॉर्न कहेंगे, जो गैंडा हो सकता है, उसके बाद कुबड़ वाला सांड है। गो पूजन का प्रमाण यहाँ पर नहीं मिलता है। सैंधव नगरों की खुदाई से किसी मंदिर के अवशेष नहीं मिले हैं। Mohanjodaro से प्राप्त मोहर पर स्वास्तिक का अंकन सूर्य पूजा का प्रतीक माना जाता है। हिंदू धर्म में आज भी स्वास्तिक को पवित्र मांगलिक चिन्ह माना जाता है। इसे चतुर्भुज ब्रह्मा का स्वरूप के रूप में भी स्वीकार किया जाता है। मापतोल के क्षेत्र में देखेंगे तो बाट के रूप में मनके एवं जवाहरात की अनेक वस्तुएं पाई गई, जिनसे प्रकट होता है कि तोल में सोलह या उसके आवर्तकों का व्यवहार होता था, जैसे सोलह, चौसठ, एक सौ साठ, तीन सौ बीस और छह सौ चालीस। इस तरीके से माप तोल के अंदर ये आंकड़े होते थे। हड़प्पा सभ्यता के लोगों को माप का ज्ञान था। ऐसे डंडे पाए गए हैं जिन पर माप के निशान लगे हुए हों, जिनमें एक डंडा कांसे का भी है, जिसको आप लोग पैरामीटर या इंची टेप के रूप में प्रयोग करते थे। Mohanjodaro से सीप और lothal से हाथी दांत, याद रखना, Mohanjodaro से सीप और lothal से हाथी दांत का बना एक स्केल मिला है। सुरकोटडा से तराजू का साक्ष्य मिला है, जो बहुत कुछ कहता है उस समय के व्यापार के लेवल को। मृदभांड की अगर बात करें तो हड़प्पाई लोग कुम्हार के चाक का प्रयोग करने में अधिक कुशल थे। हड़प्पाई मृदभांड पर सामान्यतः व्रत या वृक्ष की आकृतियां मिलती हैं। मृदभांड अधिकांशतः लाल व गुलाबी रंग के थे।
इन पर अलंकरण काले रंग से हुआ था। मृद भांडों पर सिंधु लिपि मिलती है। lothal से प्राप्त मृद भांड में एक वृक्ष पर मुंह में मछली पकड़े हुए एक पक्षी को दर्शाया गया है तथा नीचे एक लोमड़ी का चित्र है। यह पंचतंत्र की प्रसिद्ध कथा चालाक लोमड़ी को दर्शा देता है। मोहरों की अगर बात हम करें इस समय में, हड़प्पा संस्कृति की सर्वोत्तम कलाकृतियां उसकी मोहरें हैं। इसका लगभग, इसमें लगभग 200 मोहरें जो हैं वो मिली हैं। मोहरों पर लघु लेखों के साथ एक श्रृंगी पशु, बाघ, भैंस, बाघ, सांड, बकरी और हाथी की आकृतियां उकेरी यानी अलंकृत मान देखी गई हैं। मोहरों के बनाने में सेल खड़ी स्टेलाइट का सर्वाधिक उपयोग किया गया। lothal और देसलपुर में तांबे की बनी मोहरें मिली हैं। सैंदो मोहरें प्राय बेलनाकार, वर्गाकार, आयताकार और वृत्ताकार सभी प्रकार की हैं। Mohanjodaro और lothal से नाव की आकृति जो है वो अंकित मोहर मिली है, क्योंकि ये उस समय का बंदरगाह माना गया। अंतिम सरकार के अंतिम संस्कार के मामले में देखें तो सिंधु सभ्यता में मृतकों का अंतिम संस्कार की तीन प्रथाएं मिली हैं। नंबर एक है दाह संस्कार। इसमें शव को पूर्ण रूप से जलाने के बाद भस्मावशेष को मिट्टी के पात्र में रखकर दफना दिया जाता था। यह सर्वप्रमुख प्रथा थी। दूसरा है पूर्ण समाधिकरण। इसमें संपूर्ण शव को भूमि में दफना दिया जाता था। तीसरा है आंशिक समाधिकरण। इसमें पशु पक्षियों के खाने के बाद बचे शव के शेष भाग को भूमि में दफना दिया जाता था। पारसी विधि से यह प्रथा कुछ मिलती जुलती है। अब बात करते हैं थोड़ी सी यहाँ पर कुछ उन चीजों की जिनके बारे में आप लोग बार बार इतने सारे क्वेश्चन देखते हो, भरमार होती है इन क्वेश्चनों की। आप इसमें देखिए, हड़प्पा कालीन जो स्थल हैं वो कौन से कौन से हैं, स्थल कौन से हैं, वर्तमान में कहाँ हैं, उत्खननकर्ता कौन है, कौन से वर्ष इनकी खोज हुई और किस नदी के किनारे हैं। पहले बात आती है हड़प्पा की। हड़प्पा वर्तमान में मोन्टोंगो मोन्ट मोंटगोमरी जिला पश्चिम पंजाब पाकिस्तान में है। राय बहादुर दयाराम साहनी ने इसकी खोज की, 1921 में खोज हुई, रावी नदी के किनारे है। Mohanjodaro लड़काना जिला सिंध प्रांत पा, पाकिस्तान में है। राखलदास बनर्जी ने खोज करी, मार्टिमर व्हीलर उसके मेन थे। 1922 में खोज हुई, सिंधु नदी के किनारे है।
lothal की बात करेंगे तो अहमदाबाद गुजरात में रंगनाथ राव ने खोज की, 1955 से बासठ में खोज हुई दो बार और भोगावा नदी के किनारे है, भोगावा रहेगा। चनहुदरो की बात करेंगे तो सिंध पाकिस्तान में है, अर्नेस्ट मैके व एनजी मजुमदार की ने खोज की, 1931 में खोज हुई, सिंधु नदी के किनारे है। कालीबंगा की बात करें तो हनुमानगढ़ राजस्थान में है, अलमानंद घोष और ब्रजवासी लाल ने खोज करी, उन्नीस सौ तिरपन और 1960 दो बार खोज हुई और घग्गर नदी के किनारे है। rakhigaddi हिसार हरियाणा में है, सूरजभान ने खोज की, उन्नीस सौ उनहत्तर में खोज हुई और घग्गर नदी के किनारे है। कोट जी जी कोट दीजी सिंध पाकिस्तान में है, धुरिये व फजल एवं अहमद खान ने खोज करी, 1935 और उन्नीस सौ पचपन में सिंधु नदी के किनारे है। banawali हिसार हरियाणा आर एस बिष्ट ने खोज करी, आर एस बिष्ट ने 1973 में खोज हुई, सरस्वती नदी के किनारे है। उसके बाद हम बात करते हैं रोपड़ की, रूपनगर पंजाब में है, यगदत्त शर्मा वाई डी शर्मा ने खोज करी 1955 में सतलुज नदी के किनारे है। रंगपुर काठियावाड़ गुजरात में है, एस आर राव ने खोज करी, उन्नीस सौ चौवन में खोज हुई, भादर नदी के किनारे है। आलमगीर मेरठ उत्तर प्रदेश में वाई डी शर्मा की ने खोज की उन्नीस सौ अट्ठावन में और हिंडन नदी के किनारे है। फिर हम बात करें सुतगा सुतका गेडोर की, बलूचिस्तान पाकिस्तान में है, ऑरेंस्टाइन और जॉर्ज डेल्स ने खोज करी 1927 और उन्नीस सौ बासठ में दो बार दास्क नदी के किनारे है। मांडा जम्मू कश्मीर में है, जगपति जोशी ने खोज की उन्नीस सौ बयासी में खोज हुई, चेनाब नदी के किनारे है। सुतका कोह पेरिन बलूचिस्तान में जॉर्ज डेल्स ने खोज करी उन्नीस सौ बासठ में खोज हुई, सादिकोर नदी के किनारे है। सुरकोटदा कच्छ गुजरात के अंदर है, जगपति जोशी ने खोज की उन्नीस सौ चौसठ में खोज हुई और सरस्वती नदी के ये किनारे है। ये पूरे का पूरा जो है वो आपका सेकंड चैप्टर था। बार बार आपको बताया जा रहा है कि eight double four seven four one zero one zero eight ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है। हम ऑल ओवर इंडिया के अंदर स्टडी मटेरियल भेजते हैं, कंप्लीट भारत में, ऑल ओवर इंडिया में हमारा मटेरियल जाता है सभी टीचिंग एग्जाम्स और दूसरे एग्जाम के लिए, C TET, D S S B, K V S, N B S, U G C NET, U P S C, civil service, state P C S सब के लिए। अगर आपको चाहिए तो इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप पर बात करके ऑर्डर कर सकते हैं। अगर आपको पीडीएफ चाहिए इस, इस पूरे के पूरे हिस्ट्री की, ancient, मिडवल, मॉडर्न सभी की और बाकी सभी सब्जेक्टों की, मैथ की, रीजनिंग की, सबकी, तो अगर पीडीएफ चाहिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर लीजिए। और नहीं तो अगर आपको प्रिंटिंग में चाहिए, जैसे हिस्ट्री वाली बुकलेट है ये, तो प्रिंटिंग में चाहिए तो प्रिंटिंग में भी आपको कोरियर से भेज दी जाएगी। इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप पर बात करके ऑर्डर कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही था, कल फिर मिलेंगे तीसरे लेक्चर में। धन्यवाद।